आज हम बनाएंगे tawa naan. क्या आपके साथ भी ऐसा होता है, जब आप naan बनाते हो तो naan फूल जाते हैं या फिर जब इसे सेकते हो तो तवे से नीचे गिर जाता है? तो चलिए हम जानेंगे इस वीडियो में। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। अगर आपको भी बनानी है इस तरीके के naan जो सॉफ्ट हो, मुलायम हो और खाने में बहुत ही टेस्टी हो, तो चलिए इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं। Hello friends, welcome to our channel. आज हम बनाएंगे naan, वो भी तवे पर, नो तंदूरी नो Oven. तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। naan बनाने के लिए मैंने यहाँ पे वन एंड हाफ कप मैदा लिया है। अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो आप क्वांटिटी बढ़ा सकते हो। मैं इसमें से पाँच naan बनाऊंगी। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और एक एक पिंच करके बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर डालेंगे। रूम टेम्परेचर में रखे हुए जो खट्टा दही है वो डालेंगे। इसमें मैं दो टेबल स्पून दही डाल रही हूँ। अब naan बनाते टाइम कभी भी फ्रिज से निकाला हुआ दही मत डालिएगा, उसे रूम टेम्परेचर में होने देना है, फिर डालना है। फिर हम इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून ऑयल। फिर इसे मिक्स कर लेना, अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसमें पानी से इसे आटा गूंद लें। पानी हमें रूम टेम्परेचर के ही लेना है, ना गर्म लेना है ना ठंडा लेना है। इसे अच्छे से मुलायम सा एक डो बना लेना है हमें। आटा को हमें अच्छे से गूंथ लेना है। गूंथने के बाद इसे टक करना है। टक करने के बाद इसमें एक चम्मच तेल लगा के इसे अच्छे से रेस्ट करने के लिए रखना है हमें। को बॉल जैसा बनाना है, बना के इसे रेस्ट पे रखना है। आप वीडियो में देख सकते हो मैंने कैसे इसको टक की हूँ। तो इस तरह से टक करके आप इसे रेस्ट के लिए रख दें। करीब इसे दस से पंद्रह मिनट के लिए रखें तो भी चलेगा, या फिर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आप इसे आधे घंटे के लिए भी रख सकते हो। दस से पंद्रह मिनट बाद आटे को हमें पेड़े बना लेना है। आपको जितने साइज़ में चाहिए उतने साइज़ में आप बना सकते हो। मैं इसमें से पाँच naan बना रही हूँ, तो मैं इसमें से पाँच लोई बना लूँगी। तो इस तरह से आप इसके पेड़े बना लेना। जैसे पहले हमने टक करके बनाई थी, सेम उसी तरह से इसे टक करके बना लेना है। ऐसे टक करने से naan का जो शेप है वो ख़राब नहीं होंगे, परफेक्ट बनेंगे। अब जिस हिसाब से अगर गोल बनाना है तो गोल, या फिर ओवल शेप में बनाना चाहते हो तो सेम साइज़ में बनेंगे। तो इसी तरह से इसे टक करके गोलाई में रखना है। तो चलिए अभी हम naan को बेल लेते हैं। सेम रोटी जैसा इसमें आटा लगाना है और बेल लेना है। मैंने पहले भी बताई हूँ, अगर आपको गोलाई में बनाना है तो आप गोलाई बना सकते हो, या फिर ओवल शेप में। मैं यहाँ पे ओवल शेप में बना रही हूँ। तो अंडा आकार में यहाँ पे मैंने बेल लिया है। तो हर एक naan को हमें इस तरीके से बेलना है, ना रोटी से पतला ना पराठा से मोटा। हमें रोटी और पराठे के बीच में जो शेप होता है साइज़, उसी साइज़ में हमें इसे बेलना है। फिर इसमें लगाएंगे हम बटर। आप अगर बटर ना हो तो भी आप घी भी लगा सकते हो या फिर रिफाइंड ऑयल भी लगा सकते हो, आपका जो मन करे वो लगाए। फिर इसमें धनिया पत्ता लगा के इसे पेस्ट करना है। अगर आपको पसंद नहीं है धनिया पत्ता तो आप ना डालें, या फिर इसके ऊपर जो तिल होता है, काला तिल होता है, वो भी डाल सकते हो, जैसे आपको पसंद है उस तरीके से। तो मेरे पास धनिया पत्ता नहीं था, कुछ रूखे सूखे धनिया पत्ता था तो वो मैंने डाली हूँ। आप बाद में भी धनिया पत्ता और बटर लगा सकते हो। बटर और धनिया पत्ता लगाने के बाद इसे एक बार बेल लीजिए, अगर आप बिगिनर है तो। फिर इसे पलटा के एक बार इसे बेल लीजिए। सिर्फ बेलना नहीं है, सिर्फ बेलन को घुमाना है ताकि ये पेस्ट हो जाए। अगर आप बिगिनर है तो आप इस तरीके से naan के पीछे पानी लगा सकते हो। पानी अच्छे से लगाना चाहिए, नहीं तो जो naan है वो नीचे गिर जाता है तवे से सेकते टाइम। और तवे को हमें हाई हीट पे गरम कर लेना है। फिर इसका जो हीट है मीडियम कर देना है, ना लो में पकाना है ना हाई में, इसे हमें मीडियम पे पकाना है। आप यहाँ पे नोटिस कर सकते हो जो naan है वो फूल चुके हैं। तो क्यों फूला वो मैं आगे बता रही हूँ। naan पतला बेलने से naan सेकते टाइम जल जाता है और हार्ड बन जाता है, और अगर मोटा बेले तो उसमें कच्चापन रह जाता है। तो आपको हमेशा बेलते टाइम ध्यान देना है। Naan को आप लो टू मीडियम हीट पे सेकें। शुरुआत में आप इसे लो हीट पे सेकना है, जैसे naan पक जाए उसमें कलर लाने के लिए आप मीडियम हीट करके सेक सकते हो। बस अच्छे से इसे सेक लेना है ताकि naan कच्चा ना रहे। Naan सेकने के बाद तुरंत निकाल के उसमें बटर या फिर घी लगा दें ताकि जो naan में जो सॉफ्टनेस है वो बने रहे। अगर आपको हाथ में इस तरीके से पानी लगाना नहीं आता है तो आप नीचे रख के इसमें लगा सकते हो। मैं कुछ इस तरीके से बनाती हूँ, जैसे हाथ में naan को रख के फिर ऊपर से पानी लगा के फिर इसे सेकती हूँ। तो पानी हमें अच्छे से लगाना चाहिए, अगर नहीं लगाए तो तवे से ये निकल जाता है। पहले जैसे मैंने सेकी थी उस तरीके से इसे सेकना है। आपने देख लिया ना, पहले जो naan था वो फूला हुआ था और ये naan ना तो तवे से गिरा है ना ही फूला है, अच्छे से बना है। तो मैं इस तरीके से naan बनाती हूँ और जो naan तवे से गिर जाता है वो भी दिखाती हूँ। बस गर्मा गर्म बटर लगाना है। अगर आपके पास ब्रश ना हो तो इस तरीके से भी लगा सकते हो या फिर आप ब्रश से भी लगा सकते हो।
जब naan फूल जाए तो आप इस तरीके से कांटा चम्मच लेके इसमें छेद कर सकते हो, जैसे पिज़्ज़ा में भी करते हैं, क्योंकि इसमें से अगर एयर पास ना हो तो ये फूल जाएगा, फूला फूला रोटी जैसा बनेगा। तो बस यही है, अगर आपके naan फूल जाए तो आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ कांटा चम्मच से लेके या फिर कोई भी टूथपिक से लेके इसे छेद कर देना है बारीक बारीक, और ऊपर से बटर लगा लो, धनिया पत्ता लगा लो, जो आपको पसंद है वो, और थोड़ा सा मैदा डस्ट करके इसे पेस्ट कर दो। तो इस तरीके से पेस्ट करना है और अच्छे से इसमें पानी लगाना है। अगर पानी थोड़ा सा भी कम लगाए तो naan तवे से गिर जाएगा, ये बार बार बोल रही हूँ और ये सच है। बस अभी naan के पीछे पानी लगाना है और इसे सेक लेना है, सेम जैसे हमने पहले सेके थे। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। बस इसे सेक लेना है। आप इसमें देख सकते हो, इसमें मैंने एक साइड में कम पानी लगाई थी तो जो naan है वो तवे से नीचे गिर रहा है। तो बस यही है, आपको पानी कम नहीं लगाना है, गीला गीला कर लेना है। इससे अच्छे से जो तवे पे वो चिपक जाता है, क्योंकि हम इसमें तवे पे बना रहे हैं। आप देख सकते हो naan ना तो जले हैं ना तो कच्चा है, बहुत ही सॉफ्ट है। तो आप भी बनाइए, आप भी खिलाइए naan अपने परिवार को। आप देख सकते हो naan जो मैं तोड़ रही हूँ वो इतना सॉफ्ट है, मुलायम है, एकदम ब्रेड जैसा सॉफ्ट है और ये खाने में इतने टेस्टी बने थे ना, बहुत ही। क्या आपको पसंद आया है मेरी naan बनाने की तरीका? मैं कोई परफेक्ट शेफ नहीं हूँ, मैं भी बिगिनर हूँ और मैं भी चाहती हूँ मेरे तरह बिगिनर ज़रूर सीखें। आप नेक्स्ट रेसिपी क्या देखना चाहते हैं प्लीज़ कमेंट करें। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं मिलूंगी नेक्स्ट और एक वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.